Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मटन पचौनी बनाने का बहुत ही टेस्टी सा तरीका, जिसे अगर आप एक बार बना के खा लेंगे ना तो इसका जो स्वाद है वो आपकी जुबान से कभी नहीं उतरेगा। तो आप भी इस तरीके से एक बार मटन पचौनी घर पे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मटन पचौनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक केजी मटन का पचौनी लिया है और इसे मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। अब इसे हम सबसे पहले छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब हम एक कुकर लेंगे और इसमें हम मटन पचौनी को ऐड कर लेंगे और ये जो मटन का चर्बी है ना उसे सिर्फ छोड़ के हम सारी चीज़ों को ऐड कर लेंगे। मटन का जो चर्बी है इसका हम बाद में यूज करेंगे, अभी इसमें ऐड करेंगे तो ये पूरा गल जाएगा। अब इसमें हम दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। अब इसमें हम दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। पचौनी में थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा ही डालें। अब इसमें हम दो तेज़पत्ता ऐड करेंगे। अब इसमें हम सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और हम इसी टाइम में इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसमें हम एक छोटा कप पानी ऐड करेंगे। सिर्फ हम पचौनी को गलने इतना ही पानी इसमें ऐड करेंगे। अब हम गैस ऑन कर लेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में दो से तीन सीटी आने तक पकने देंगे। उसके बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और कुकर को अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम इसके लिए एक मसाला बना के रेडी करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़ा चम्मच धनिया, ये साबुत धनिया है, आधा चम्मच साबुत काली मिर्च, दो टुकड़ा दालचीनी, चार पाँच छोटी इलायची, छः से सात लौंग और एक छोटा टुकड़ा ड्राई कोकोनट लिया है जिसे हम गड़ी भी बोलते हैं। अब इसे हम हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे। तो इसके लिए हम एक पैन को गर्म होने के लिए रखेंगे। अब इसमें हम सारे मसालों को ऐड कर लेंगे और इसे हम लो फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इसका जो कलर है वो हल्का सा चेंज ना हो जाए और इससे बहुत अच्छा सा खुशबू आने ना लगे। देखिए मसाला अच्छे से फ्राई होने के बाद ठंडा हो चुका है। अब इसे हम ग्राइंड करके इसका हम फाइन सा पाउडर बना लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसका फाइन सा पाउडर बना के रेडी कर लिया है। और इधर देखिए कुकर भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम कुकर का ढक्कन हटा लेंगे।
देखिए Mutton Pachoni अच्छे से गल चुका है। अब मैं आपको इसे एक बार अच्छे से मिक्स करके दिखाती हूँ। देखिए Mutton Pachoni एकदम अच्छे से गल चुका है। अब इसे हम साइड पे रख देते हैं। अब हम एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम दो तेज़पत्ता और दो टुकड़ा दालचीनी ऐड करके इसे हल्का सा फ्राई होने देंगे। देखिए ये हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसमें हम चार हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम हमने जो मटन का जो चर्बी अलग से निकाल के रखा था उसे इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम प्याज के साथ ही अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि हमारा जो प्याज है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम हमने जो Mutton Pachoni को गला के रखा है उसे इसमें ऐड करेंगे और इसके साथ ही इसमें हम 100 ग्राम दही ऐड करेंगे। ध्यान रखिए कि दही बहुत ज़्यादा खट्टा ना हो। अब इसमें हम एक चम्मच सत्तू ऐड करेंगे। इसे ऐड करने से इसका जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो ठीक बनेगा। अब इसमें हम हमने जो मसाला को रोस्ट करके इसका पाउडर बनाया था उसे इसमें पूरा ऐड कर लेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए भूनेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए इससे ऑयल सेपरेट होने लग गया, यानी कि हमारा दही और जो मसाला है वो Mutton Pachoni के साथ अच्छे से भून चुका है। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी Mutton Pachoni बन के रेडी हो चुका है। देखिए ग्रेवी का टेक्सचर कितना बढ़िया बन के आया है। अब इसमें हम लास्ट में कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसका ग्रेवी भी बना सकते हैं, लेकिन ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर देंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी Mutton Pachoni बन के रेडी हो चुका है। अब मैं आपको गर्मा गर्म Mutton Pachoni को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया Mutton Pachoni बन के रेडी हुआ है और आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि कितना टेस्टी बना है। और यकीन मानिए दिखने में जितना टेस्टी लग रहा है उससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी है। तो अब इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस तरीके से एक बार Mutton Pachoni घर पे जरूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और यकीन मानिए आप एक बार इसे बना के खा लेंगे तो इसका जो स्वाद है वो आपकी जुबान से कभी नहीं उतरेगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.